स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे YouTube channel में। बात करेंगे इस वीडियो में smile3 प्रोग्राम को लेकर और इसकी whatsappquiz को लेकर। तो आपको जैसा कि पता है कि smile3 को लेकर आज वीसी हुई थी, इसी वीसी में भी इस whatsappquiz का जिक्र किया गया है, क्योंकि इस बार whatsappquiz को काफ़ी प्राथमिकता दी जा रही है। तो समस्त शिक्षक साथी जो ध्यान रखें कि सभी बच्चों का whatsappquiz कराना बहुत ज़रूरी है। तो whatsappquiz किस प्रकार से करवानी है और जिन बच्चों के पास स्मार्टफोन है वो खुद कर सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों के लिए हमारे प्राइमरी क्लास में दिक्कत ये आती है कि बच्चे कर नहीं पाते, तो शिक्षक साथी भी कर सकते हैं। आज जैसा कि वीसी में बताया गया है, तो इस वीडियो के माध्यम से आप चेक कर सकते हैं अपने विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन करके उनका whatsappquiz भी आप जोड़ सकते हैं और उनको whatsappquiz के माध्यम से प्रश्नोत्तरी हल करवा सकते हैं, क्योंकि whatsappquiz जो है इस बार मूल्यांकन का आधार रहेगा, इसलिए इसको काफ़ी प्राथमिकता दी गई है इस बार। तो इस बार सभी बच्चों का आपको whatsappquiz जो है पार्टिसिपेट करवाना है और उनका अभ्यास करवाना है, साथ ही रिकॉर्ड जो है आपको संधारित भी करना है। उनकी पीडीएफ जो आती है उसकी पीडीएफ प्रिंट आउट निकाल कर बच्चों से हल करवाने हैं ताकि उनका पोर्टफोलियो में संधारण भी किया जा सके। जैसा कि आज वीसी में भी इस संबंध में चर्चा की गई थी, तो आपको इस वीडियो के माध्यम से बता देते हैं कि whatsappquiz का जो पार्टिसिपेट करना है बच्चों के माध्यम से किस प्रकार से कर सकते हैं। हम खुद शिक्षक भी अपने विद्यार्थियों का अभ्यास करवा सकते हैं whatsappquiz के थ्रू जो है अपने मोबाइल के थ्रू ही। जिन बच्चों के पास स्मार्टफोन उपलब्ध नहीं है तो भी हम अपने मोबाइल से भी whatsappquiz जो है वो रजिस्ट्रेशन पंजी-, पंजीयन करके बच्चों का जो है व्हाट्सएप अभ्यास करवा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में आपको दिखा देते हैं whatsappquiz का अभ्यास आप कैसे करें खुद अपने मोबाइल से, या किसी विद्यार्थी के पास मोबाइल नहीं है तो शिक्षक अपने मोबाइल से ही उसका रजिस्ट्रेशन पंजीयन करके अपना कार्य कंप्लीट कर सके, ताकि जो है whatsappquiz की प्रगति जो है अपने स्कूल की प्रगति रिपोर्ट भी है वो अच्छी रहेगी, हमारे बच्चों का पंजीयन भी हो जाएगा, whatsappquiz कंप्लीट हो जाएगी। जब भी पीडीएफ आए तो पीडीएफ निकाल के उनका प्रिंट निकाल के पोर्टफोलियो में हम संधारित कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो हम बात करते हैं और इस वीडियो के माध्यम से whatsappquiz का पंजीकरण कैसे करें अपने विद्यार्थियों का अपने मोबाइल से, वो देख लेते हैं।
पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी राजस्थान के विद्यार्थियों को घर से सीखने में मदद करने के लिए साप्ताहिक क्विज अभ्यास करवाया जा रहा है। साप्ताहिक क्विज अभ्यास में पूछे गए प्रश्नों द्वारा विद्यार्थियों की प्रगति और प्रदर्शन का स्व आकलन संभव होता है और विद्यार्थियों को जिन टॉपिक्स में समस्या आ रही है उन टॉपिक्स से जुड़ी अवधारणाओं को दूर करने के लिए पाठ्य सामग्री भी भेजी जाती है। क्विज अभ्यास करना और करवाना बहुत आसान है। सर्वप्रथम इस नंबर आठ पाँच नौ पाँच पाँच दो चार चार नौ तीन को क्विज अभ्यास के नाम से सेव करें और इस नंबर पर एक व्हाट्सएप मैसेज भेजें। मैसेज भेजने के बाद पहले एक विद्यार्थी का पंजीकरण करें। हर विद्यार्थी का पंजीकरण करने के लिए उनका स्कूल कोड यानी कि एनआईसी कोड दर्ज करना होगा। फिर उनकी कक्षा चुननी होगी। यदि ग्यारहवीं या बारहवीं कक्षा में हैं तो साथ ही स्ट्रीम भी चुननी होगी।
और अंत में विद्यार्थी का पहला नाम यानी कि फर्स्ट नेम अंग्रेजी में लिखना होगा। सभी जानकारी सही होने पर एक सूची जारी होगी जिसमें विद्यार्थी का पूरा नाम, एसआर नंबर और जन्म तिथि पहचान कर सही विद्यार्थी का चयन करना होगा। इस प्रकार पहले विद्यार्थी का पंजीकरण हो जाएगा। फिर एक-एक करके एक ही फोन पर अनेक विद्यार्थियों को जोड़ सकते हैं। उसके बाद हर सप्ताह पंजीकृत विद्यार्थियों की सूची में से सही विद्यार्थी को चुनकर क्विज अभ्यास शुरू कर सकते हैं। जिन विद्यार्थियों के पास स्मार्टफोन है वे अपने फोन पर क्विज अभ्यास करें। जिन विद्यार्थियों के पास स्मार्टफोन नहीं है उनका क्विज अभ्यास शिक्षक अपने फोन पर करवाएं। साथ ही सभी शिक्षकों को अपने विद्यार्थियों की रिपोर्ट भी व्हाट्सएप पर मिलेगी। शिक्षक इस फीडबैक का उपयोग करके सीखने सिखाने की प्रक्रिया को और बेहतर कर पाएंगे। इसलिए सभी स्कूल प्रमुखों, शिक्षकों और अभिभावकों को यह सुनिश्चित करना है कि सभी विद्यार्थी हर सप्ताह क्विज अभ्यास जरूर करें, क्योंकि पढ़ेगा राजस्थान तो बढ़ेगा राजस्थान।